दोस्तों, गर्मियों में टेम्परेचर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और उस समय हमारे पौधे को बचाना दोस्तों बहुत एक समस्या होती है। अगर आप गार्डनिंग करते हैं और गार्डनिंग में किचन गार्डनिंग करते हैं तो कुछ तो राहत है, लेकिन अगर टेरेस गार्डनिंग करते हैं तो तो बहुत बड़ी समस्या है। सबसे तो ये है कि दोस्तों हमारे पौधे बहुत तेज़ी से शौक अवस्था में चले जाते हैं, क्योंकि हर साल टेम्परेचर बढ़ता ही है, एक परसेंट दो परसेंट आप देखेंगे हर साल टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो कहीं ना कहीं हमारे पौधे को दोस्तों बचाना बहुत बड़ी समस्या होती है। और इस वीडियो में आपको एकदम फ्री का जुगाड़, मात्र दोस्तों कुछ आप मेहनत करेंगे या कुछ मेहनत करने से आप फ्री में अपने पौधे को आप बचा सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page तो Facebook page को भी फॉलो आप जरूर करें। आइए आपको बताते हैं कि गर्मियों में कैसे अपने पौधे को बचाएं। तो सबसे पहले फ्री के जुगाड़ में देखिए आप देख सकते हैं ये सूखे हुए पत्ते। पहला काम आपको ये करना है दोस्तों, पतझड़ का समय चल रहा है और जितने आपके गार्डन में पत्ते हैं सबको आप कलेक्ट कर लीजिए। दोस्तों कलेक्ट कर लेंगे तो ये पत्ते बहुत बेहतरीन आपके पौधे के लिए काम करते हैं। यहाँ तक कि जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सबसे बढ़िया काम करता है mulching का। तो mulching से भी पौधे को अपने आप गर्मियों के मौसम में सेव कर सकते हैं। और यहाँ तक कि दोस्तों आप तो जानते हैं ना कि ये पत्तों का बेहतरीन खाद बनता है जो वर्मी कंपोस्ट, काउ डंग कंपोस्ट से बहुत ही बेहतरीन दोस्तों इसमें न्यूट्रिशन वैल्यू पाई जाती है। अगर इसका आप फर्टिलाइजर बना के आप यूज करते हैं अपने पौधे को तो। तो सबसे पहले करना क्या है, आपके पास जितने दोस्तों पौधे हैं सभी पौधे पे जब पत्ते इकट्ठा कर लिए तो इकट्ठा करने पर कुछ इस तरीके से आपको मिट्टी के ऊपर करना क्या है, इस तरीके से आप लेयर एक डाल दीजिए। हाँ, एक चीज ध्यान दीजिए, जब लेयर लगाएंगे आप ऊपर से दो से तीन इंच का, तो नीचे दोस्तों जो खरपतवार होगा ना, तो खरपतवार कोशिश करिएगा कि हटा दीजिएगा। देखिए कुछ इस तरीके से, देखिए दोस्तों ये है ना फ्री का जुगाड़। देखिए ये लगा दिया मैंने। अब लगाने के बाद होता क्या दोस्तों ना कि जब भी आप पानी आप देंगे ऊपर से, जैसे मैं आपको दिखा दूंगा, अगर ऊपर से इस तरीके से आप भरपूर मात्रा में पानी भी आप देते रहते हैं फव्वारे से ऐसे, तो ये बढ़िया रहेगा कि गर्मियों में ज़्यादा आपको पानी नहीं देना पड़ेगा। नहीं तो जो जब टेम्परेचर बढ़ता है ना तो अब हर दिन सुबह शाम पानी आप देने लगते हैं, क्योंकि दोस्तों मिट्टी बहुत तेज़ी से ड्राई होने लगती है। इससे एक आपको लाभ ये मिलेगा ना कि जल्दी पानी नहीं देना पड़ेगा, मतलब मीन्स एक या दो दिन का अंतराल करके आपको देना पड़ेगा। और इसके वजह से आप देखेंगे जो नीचे देखेंगे ना तो मिट्टी, मिट्टी एकदम बिल्कुल नम रहेगी इस तरीके से। दोस्तों फायदा नंबर पहला हो गया। दूसरा जो फायदा इसमें क्या होगा आपको कि देखो इस तरीके से आप ये मल्च करके और ऊपर से पानी देते हैं तो धीरे धीरे दोस्तों आप देखेंगे ना तो दो से तीन महीने में पूरी गर्मी जब बीत जाएगी उसके बाद आप देखेंगे तो नीचे वाली जो पत्ती होती है ना दोस्तों वो मिट्टी में जब चिपकी रहेगी तो वो डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगी। आपको दिखाया रिजल्ट देख सकते हैं, ध्यान से देखिए। देखिए अब देखिए ये मैंने अभी हाल ही में दस पंद्रह दिन पहले मैंने किया है और आप देखिए ध्यान से देखिए पत्ते ये डिकम्पोज हो रही है मिट्टी में चिपक के। और देखिए मैंने इसमें पानी आज तीन दिन हो गए दिए हुए, लेकिन फिर भी देखिए आप ध्यान से इसकी मिट्टी को देखिए, देखिए मिट्टी से कितनी नम है।
दोस्तों टेम्परेचर इतना ज़्यादा है लेकिन फिर भी इसकी मिट्टी देखिए, मिट्टी बिल्कुल ये ये नम है। तो इस तरीके से दोस्तों ये काम आप जरूर करिए, इससे फायदा आपको ये मिलेगा। दोस्तों होता क्या है ना कि अगर हम टेरेस गार्डनिंग किए हैं तो टेरेस गार्डनिंग में एक बहुत बड़ी समस्या आती है। अगर हम प्लास्टिक के पॉट में कोई पौधा लगा रखे हैं टेरेस पे, तो समस्या तो दोस्तों आती है कि जैसे जैसे ये जो आपको रूफ होता है ना, जब दोस्तों रूफ गर्म होता है ना, और जब रूफ गर्म होता है और ऊपर से ऊपर से ये मिट्टी गर्म होती है, तो दोस्तों ऊपर से मिट्टी गर्म और नीचे से रूफ गर्म, इसमें बीच में जो रूट होता है ना, इसके बीच में जो रूट, सो रूट शॉक अवस्था में आ जाता है और हम समझ नहीं पाते हैं, बड़े से बड़े पौधा, महंगे से महंगे पौधा सूख जाते हैं। तो ये काम आपको बहुत जरूरी है, कम से कम फ्री का जो, जो जुगाड़ है ये काम इसे सूखे हुए पत्ते से आप ये कर सकते हैं। उसके बाद जो फ्री का जुगाड़ जो दूसरा है राइस हस्क, दोस्तों ये भी फ्री में मिलता है, गांव में तो इसको इसको पूछता नहीं है। जहाँ पे दोस्तों राइस मिल होता है ना इसका, वो पूरा इकट्ठा रहता है, आप चाहेंगे तो वहाँ से आप भर भर के लेके आके और रख सकते हैं अपने गार्डन में इसको स्टोर के रूप में। यहाँ तक कि पोटिंग मिक्स में बहुत ही बेहतरीन दोस्तों ये कोकोपीट का काम करता है राइस हस्क, तो इसको भी आप ले सकते हैं और इसका भी आप mulching कर सकते हैं अपने पौधे पे। देखिए इसको करना क्या है, आप लेयर लगा दीजिए कुछ इस तरीके से, राइस हस्क का लेयर लगा दीजिए। और दोस्तों अगर ये आपको कहीं नहीं मिलता है तो ऑनलाइन तो ये मिल ही जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन लोग इसको बेचते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से mulching कर लगा दीजिए। अब mulching दोस्तों लगा देंगे तो कम से कम ये रहेगा कि जो मिट्टी रहेगी आपकी, मिट्टी आपकी नम रहेगी और <clears throat> ये ऊपर से आप पानी देते रहेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि आप अगर इसको डिकम्पोज किए होंगे तो आपको इसके बारे में पता होगा। तो यह भी जैसे मिट्टी के टच में जाता है ना, ये मिट्टी के जब टच में जाता है तो डिकम्पोज होने लगता है। हाँ ये बात ये थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन डिकम्पोज होने लगता है। तो दोस्तों यह भी फ्री का जुगाड़ है, यह भी बिल्कुल फ्री का जुगाड़ है और इससे भी अपने जितने पौधे हैं सभी पौधे पे इसे आप मल्च आप ये कर सकते हैं। उसके बाद जो फ्री का जुगाड़ जो तीसरा है, मटर के सूखे हुए छिलके। दोस्तों हम सर्दियों के मौसम में मटर का वीडियो बनाया था तो मैंने बोला भी था कि आप मटर के छिलके जितने हैं सबको इकट्ठा कर लीजिए। दोस्तों देखिए मैं जो भी जुगाड़ आपको बता रहा हूँ इस जुगाड़ में थोड़ी सी आपको मेहनत लगेगा, लेकिन अगर मेहनत कर लेते हैं तो ये गर्मियों में आपको बहुत ढेर सारे मात्रा में मिल जाते हैं और कहीं खोजने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। देखिए मटर के छिलके अगर सुखा के आप रखे होंगे तो ये mulching का बहुत ही बेहतरीन एक ये साधन है। जैसे मैं आपको दिखा दूँ, देखिए अब जब भी मल्च करें तो मैंने बोला आपको कि कुछ इस तरीके का जो भी खरपतवार है इसको आप निकाल दिया करिए। देखिए खरपतवार को हम निकाल देते हैं और निकालने के बाद सूखे हुए मटर के छिलके को करना क्या है, देखिए एक बार भरपूर पानी आप दे दीजिए नीचे। पानी देने के बाद फिर दोबारा करना क्या है कि मटर के छिलके को आप दे सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से एक बार ऊपर से भी पानी आप दे सकते हैं।
देखिए ऊपर से हमने पानी दे दिया, उसके बाद देखिए कुछ देर में देखेंगे पानी पूरा नीचे ये एब्जॉर्ब कर लेगा और जब पानी नीचे एब्जॉर्ब कर लेगा तो ये मटर जो छिलके हैं इसको करना क्या है कि कुछ इस तरीके से इसको फैला देना है। दोस्तों मटर के छिलके सूखे हुए रहेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा कि एक लंबे समय तक चलेंगे इस पौधे पे। देखिए मैंने ये फैला दिया और फैलाने के बाद अब करना क्या, लगातार आप ऊपर से अगर पानी कितना हो आप देंगे तो मिट्टी को दोस्तों मॉइस्चर बना के ये रखेगा। हाँ एक बात है दोस्तों, मटर के छिलके में एक बात है कि जल्दी दोस्तों ये डिकम्पोज नहीं होता है, लेकिन दोस्तों ये एक समय लगेगा, ये डिकम्पोज ये हो जाएगा, ये इसका कोई साइड इफेक्ट भी बिल्कुल आपको नहीं मिलेगा। तो अगर आपके पास है तो इसे आप जरूर इसे आप यूज करिए, नहीं है तो मैंने जो बताया जो सबसे फ्री का जुगाड़ है सूखे हुए पत्ते, ये तो आपको मिल जाएंगे, नहीं मिलेंगे तो आपके गार्डन में होंगे, उसको स्टोर कर लीजिए। अगर आपके गार्डन में भी नहीं है तो आप किसी बागीचे में जाइए, बागीचे में जाके इकट्ठा कर लीजिए, इकट्ठा करने में उसको लेके आइए, लेके आने के बाद अपने गार्डन में जितने पौधे हैं सभी पौधे पे mulching कर दीजिए, क्योंकि mulching कर देंगे तो आपको कहीं निकलना होता है तो बार बार पानी भी देना नहीं पड़ेगा, कम से कम एक से दो, दो दिन तीन दिन का अंतराल हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात है कि आपका पौधा बिल्कुल सेफ रहेगा। तो फ्री का जुगाड़ जो चौथा है मूंगफली के छिलके। दोस्तों ये इसको भी हम वेस्ट के रूप में फेंक देते हैं, इसको भी दोस्तों इसकी भी हम कीमत पहचान नहीं पाते हैं और इसको भी हम फेंक देते हैं। घरों में अगर मिलता है तो जो इसका गुद्दी होता है गुद्दी खाते हैं और इसको वेस्ट के रूप में इसको फेंकते हैं। करना क्या दोस्तों, इसको भी स्टोर कर लीजिए। दोस्तों जितना भी जो चीज़ें हम बता रहे हैं स्टोर कर लेंगे, खराब होने वाला नहीं, बस रख लीजिए एक बार, पूरे गर्मी भर ये काम करने वाले हैं। अब देखिए ये इसको घास को हम निकाल लेते हैं और ये घास को निकालने के बाद कुछ इस तरीके से आप ये फैला दीजिए। देखिए हम फैला दिए। और दोस्तों ये भी, ये भी थोड़ा टाइम लगता है, कुछ लोग कमेंट कर सकते हैं कि ये डिकम्पोज नहीं होता है, तो डिकम्पोज बिल्कुल होता है ये, लेकिन हाँ थोड़ा टाइम लगता है। और लेकिन ये आपकी मिट्टी को दोस्तों मॉइस्चर बना के रखेंगे, पानी आप देते रहिए, उसके बाद देखेंगे कि जल्दी जल्दी पानी आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और पौधा बिल्कुल आपका ये सेफ रहेगा। तो देखिए दोस्तों ये सब फ्री के जुगाड़ है और फ्री के जुगाड़ आप जरूर अपने गार्डन में यूज करिए। उसके बाद नेक्स्ट आपको बताएं पुआल, आपको पुआल भी मिल जाएगा दोस्तों। पुआल ले लीजिए और उसके छोटे छोटे टुकड़े उसको कर लीजिए और छोटे छोटे टुकड़े करने के बाद इसका भी आप मिट्टी के ऊपर लेयर एक लगा सकते हैं। mulching का दोस्तों बहुत ही बेहतरीन एक साधन है पुआल, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं। अगर ये आपको नहीं मिलता है तो गांव में ये भरपूर मात्रा में मिल जाएगा, तो आप ले लीजिए और लेने के बाद दोस्तों अपने पौधे को आप जरूर बचाइए। मैंने आपको पांच तरीका बताया, और पांच दोस्तों बिल्कुल फ्री का है, आपको मेहनत लगेगा और ये मेहनत कर लेते हैं तो गर्मियों में पौधे को आप बिल्कुल बचा लेते हैं।
एक बात आपको बताएं कि थोड़ी सी इसमें किसी किसी पौधे में समस्या आपको आ सकती है, ये नोट कर लीजिए। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे पास ये समस्या आई थी। जैसे अगर आप mulching किए हैं तो किसी किसी पौधे में होता है जब वो ज़्यादा नमी रहती है ना तो दोस्तों फंगस उत्पन्न होता है। आप इस बात को नोट करिएगा, ये कभी रेयर केस में आएगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। जब ये फंगस उत्पन्न होने लगता है ना तो एक काम आप जरूर करिएगा कि उस टाइम पे कोई भी फंगिसाइड घोल के उसमें आप डाल दीजिएगा। इससे दोस्तों ये आपको मिलेगा ना कि उस मिट्टी में फंगस बिल्कुल आएगा ही नहीं। नहीं तो सबसे बढ़िया आपको तरीका बताएं, अगर यहाँ तक आप देख लिए वीडियो को तो बहुत ही बेहतरीन तरीका बता रहे हैं कि जब भी अपने पूरे पौधे पे mulching करने आप जा रहे हैं तो mulching करने से पहले एक काम करिए कि अपने पूरे पौधे की मिट्टी को करिए गुड़ाई, गुड़ाई कर दीजिए। जो खरपतवार है खरपतवार निकाल लीजिए। निकालने के बाद मिट्टी के अच्छे तरीके से गहरी दो से तीन इंच तक करिए गुड़ाई, गुड़ाई करके छोड़ दीजिए। चौबीस घंटे जब उसमें धूप लग जाए, उसके धूप लगने के बाद करना क्या, अगले दिन करना क्या है कि काउडंग कंपोस्ट अगर आपके पास है तो उसमें ट्राइकोडर्मा मिक्स करिए, नीम की खली मिक्स करिए और मिक्स करने के बाद जितना बड़ा पौधा है उसी हिसाब से मात्रा में आप उसको दे दीजिए। देने के बाद दोबारा गुड़ाई करिए और तुरंत आप दीजिए पानी, और पानी आप दे दीजिए। उसके बाद तुरंत आप mulching कर दीजिए, जो मैं आपको बताया हूँ फ्री का पान तरीका। दोस्तों ये काम आप कर देंगे ना तो जो फंगस है फंगस बिल्कुल खत्म हो जाएगा, मिट्टी में फंगस पूरी गर्मी भर नहीं आएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page तो Facebook page को भी follow जरूर कर दें। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, लेकिन आप लाइक दोस्तों करना भूल जाते हैं और शेयर भी नहीं करते हैं, और नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।